हलो दोस्तों, तो स्वागत अका मेर चानल टॉप एंजियनिन में तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि अपना हीरो केप में उस ट्रेजर को निकाल लेता है और उस ट्रेजर से एक इलेक्सर बनाता है फिर वहाँ पे वो उस एलेक्सर को एब्जर्ब करना शुरू कर देता है एलेक्सर को एब्जर्ब करने के बाद अपना हीरो क्विंचेन लेवल अप कर लेता है जब वो लेवल अप कर लेता है फिर उसे अपने ब्लैक्सलेब का याद आता है वो सोचता है कि वो अकेला है क्या वो ठीक होगा कहीं वो किसी तरह का मुसीवत में तो नहीं है फिर क्विंचन उसकी ओर जाने लगता है इधर यहाँ पे Black Slip दो बंदों से अकेला फाइट कर रहा होता है जो कि काफी स्टॉंग भी होते हैं Black Slip से यह वही बंदे हैं जो अपने हीरो को मारना चाहते है और यह अपने हीरो का सिटी से ही पीछा करते आ रहे हैं यहाँ पे Black Slip किसी तरह उन दोनों बंदों से फाइट कर रहा होता है और साथ ही इन से फाइट करते करते है Black Slip काफी जखमी भी हो जाता है black slave enemy के attack से मर नहीं वाला होता है तब ही वहाँ पर अपना hero आ जाता है और उसे उस attack से बचाता है तो episode 234 के start में हम देखते हैं जब वो दोनों enemy अपने hero को देखते हैं कि वो आ चुका है तो उसे देखकर old man music बोलता है ओ ये तो तुम हो फिर यहाँ पर अपना hero black slave के हालत को देखते हुए उसे पूछता है क्या तुम ठीक हो तुमने काफी अच्छा काम किया है और उसे एक healing पील देते हुए बोलता है चिंता मत करो यहाँ पर सब अब मैं समाल लूँगा तुम बस rest करो पहले तुम खुद को heal कर लो तो जब black slave खुद को समालता और देखता है कि उसका master queen chain आ चुका है और वो इन सब सर फाइट करेगा और वो भी अकेले ही तो black slave यहाँ पर बोलता है master आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था आप चले जाओ यहाँ से इस old man Liu Zee के पास एक पवितरी mirror है जो की असानी से मेरे heavenly demon flag के power को दबा सकता है मुझे fight करने दे इन सब से आप चले जाओ यहाँ से तो इस पर क्विंचन कहता है कोई बात नहीं तुम बस थोड़ा पीछे जाकर अपने जखमों को heal करो तुम थोड़ा risk कर लो मैं यहाँ सब को समाल लूँगा चिंता मत करो यह बस एक बेकार कपल है इन दोनों का हिम्मत कैसे हुआ मेरे आदमी को चोट पहुचाने का अब जो भी होने वाला है यहाँ पे उससे तुम दोनों को कोई भी नहीं बचा सकता इस धर्ती के नीचे या इस धर्ती के ऊपर या heaven और hell में से कहीं से भी तुमें कोई बचाने नहीं आएगा तो अपने hero की इस line को सुनकर दोनों हसने लगते हैं फिर इस पर वो बंदा बोलता है बच्चे जब तुम मेरे हातों से कुछ दिर बाद मरोगे तो मैं भी देखता हूँ कि तुम क्या उस वक्द भी इतना एरोगेंट रहोगे या नहीं ये line कहने के बाद वो बंदा अपने hero क्विंचन पे अटक करना शुरू कर देता है उसके इस अटक को अपना hero बड़े असानी से डॉज करता है तो उसके अटक को जब क्विंचन डॉज करता है तो फिर तो वो बंदा कहता है फिर बचे तुम कब तक मेरा अटक से बसते रहोगे फिर अपने sword से क्विंचन पे अटक करता है क्विंचन इस बाद भी उसके अटक को बड़े असानी से डॉज करता है तो क्विंचेन बोलता है बस इतना ही फिर वो बंदा बोलता है डौज करना बंद करो मेरे अटैक का सामना करो और फिर वो बंदा एक पारफुल सौर्ड अटैक अपने हीरो पे करता है क्विंचेन भी इसके रिपलाई में एक पारफुल सौर्ड अटैक करता है जो कि उसके फटा का फटा ही रह जाता है फिर क्विंचन वहाँ पे गिरा हुआ उसका स्टोडेज रिंग ले लेता है तो इस तीन को देखते हुए ओल्ड मैन लियूजी कहता है बच्चे तुम अब तक अपने कल्टिवेशन को छुपा रहे थे मगर तुम अब मरोगे और ओल्ड मैन एक के स्पियर निकालता है इस स्पियर को देखके ब्लैक स्लेप कहता है यह क्या यह तो सिक्स ग्रेट का वेपन दिख रहा है फिर वह ओल्ड मैन लियूजी उस स्पियर से एक ड्रैगन अटेक करता है तो उसे रोकने के लिए यहाँ पर वापस से ब्लैक स्लेप आता है और बलता है और वह स्पियर अपने हीरो को लगने ही वाला होता है मागर फिर वापा से अपने स्वाड से एक पार्फ। वेप अटर यह पर फो स्पियर को नके ने और ऑल्ड मैन लियूजी इस अटक को अपने स्पियर से रोकता है जब ओल और ये fire किस तरह का है इसके पास इतना खतना के special fire आया कहां से और कहता है इस बच्चे को आज मरना होगा नहीं तो फिर मैं जिन्दा नहीं रख पाऊंगा मुझे इसे मारना ही होगा फिर यहां से दोनों की बीच में fire शुरू हो जाता है इस बार old man लियूजी अपने power को increase कर करता है और फिर क्विंचन पर attack करता है वह अपने उसी dragon technique को यूज करता है मगर मगर इस बर उसका यह technique काफी powerful होता है मगर फिर भी क्विंचन इस dragon technique को अपने sword से रोक लेता है और वो old man पे अपने sword wave से attack करता है दोनों ही अपना best move यूज कर दे होते हैं इस fight में फिर कुछ देर बाद हम देखते हैं वो old man लियूजी इस fight में हारने लगता है और इस fight का दौरान old man लियूजी को चोड़ भी आ होता है old man लियूजी उस pill को खा लेता है और उसके बाद उसका power increase होने लगता है तो इस scene को देखा black slip कहता है यह तो power brushing pill है थोड़े देर के लिए इस pill से किसी का भी power increase हो जाता है increase power के साथ old man लियूजी क्यूंचन पर attack करता है इस बर old man का यह attack पहले से काफी powerful दिखरा होता है मगर फिर भी इस attack को भी अपना hero बड़े अराम से रोक लेता है और जब क्यूंचन old man पर attack करता है फिर old man क्यूंचन के attack को ज्यादा दिर नहीं रोक पाता है और वो इस attack के कार old man लियूजी का balance बिगर जाता है और वो सीधा नीचे आगे होता है जब old man लियूजी के पास कोई चालर नहीं होता सिवाई fight करने का तो फिर वो आखिकार अपना पवीत्री mirror का use करता है हम यहाँ पे देखते हैं कि लियूजी अपने पवीत्री mirror के power को अपने spear में use कर रहा होता है वो दोनों के power को combine करने का कोसिस कर रहा होता है और इसी के साथ यह एपिसोड यहीं खतम होता है तो comment पर मुझे जरूर बताएं आपको यह एपिसोड कैसा लगा और वीडियो अच्छा लगा होते वीडियो को एक लाइक जरूर करें चैनल पर नए हैंतर चैनल को जर झाल बताएं झाल